प्रेंड्स विल्कम टू अर्चिना के रषभेंदी आज अब सबका स्वाकत है तो हैं कितना स्वादिष्ट और डिलिसियस यहां पर हमारा शोया बड़ी जो है तुम्तूरियन मन के तहियार है तो आईए फ्रेंट्स राइस प्राइ मंचूरियन बनाने के लिए यहां पे हमने लिया है टमाटर, सोया बड़ी और यहां पे लिया हमने प्याज लाइसो नद्रक यह सोया बड़ी मैंने पानी में उबाला था तो अच्छे सी यह फूल गई है नमक डाल के अ यहां पे हमने चावल लिये 100 ग्राम अच्छे से धुल लिये हैं तो आईए फ्रेंट्स अब हम बनाना इस्टार्ट करते हैं यहां पे हमने प्रेसर कूकर को रख दिया गैस पर और गैस का प्लेम हमने मेडियम रखा है तो अब हमारा सरसों का तेल जो है तो गरम हो रहा है यहां पे हमने दो बड़े टेबल स्पून सरसों का तेल लिया है और यह गरम हो रहा है तो यहां पे हमने कुछ खड़े गरम मसाले लिये हैं तो जो कि इस प्रकार है तो देखिए फ्रेंट्स शाओ धानी से आप इसको सारा देख लें तब ही आप से बनेगा वीडियो कि इ पकाएंगे तीन से चार मिनिट उसके बाद हम यहां पर पकाएंगे प्यास तिये देखिए फ्रेंट्स मैंने अच्छी तरह से चेल लिया था लेजन को फिर भी पीच में कहीं चिलका रहा होगा तो फट गया है तो आप बिलासन को साहँ धानी से चेलें अगर चिलका रहता और गयास का फ्लेम मीडियम रखते हुए पकाएंगे हाई प्लेम पर हमें बिलकुल भी नहीं पकाना है नहीं तो हमारा जो है तो राइस फ्राइब हो जाएगा तो यहां पर हम इसको अच्छी से चला लेते हैं तो यह देखिए फ्रेंट्स गयास का मीडियम फ्लेम हमने र नहीं तो अच्छा नहीं बनेगा तो हमने बड़े-बड़े पीसे में प्याज को कट कर लिया है अब हम इसको अच्छी तरह से चला लेंगे इसी तरह से चलाते हुए मुसको तीन से चार मिनट लग जाएंगे और गयास का फ्लेम मीडियम ही रखना है ढख देंगे फिर से चला लेंगे तो देखिए हमारा प्यास सॉफ्ट हो गया ऐसी के साथ यहां पर हम मसाले एट कर देंगे मसाले हमको र्राय लेना है पानी बिल कि आसी द्रायी है तो तेन से चार मिनट पका लेने के अदि हमें एट कर देंगे टमाटर के इंगे लोकिय एक टमाटर मे एक टमाटर मेरियम साइज का का कट कर लिया वड़े पीस cij taken इसको भी चला लेंगे दो से तीन मिनट हमें थे माटर को भी चलाना है पिरना ताकि हमारा टमाटर शॉफ्ट हो जाए बस ज्यादा गलानी की कोई जुरूरत नहीं है हलका शॉफ्ट हो जाएगा उसके बाद उपने आप गल जाएगा तो यहां पर हम इसको ढख देंगे और ढक करके तीन से चार मिनट तक पकाएंगे तो यह देखिए फ्रेंश टमाटर हमारे शॉफ्ट हो गए हैं यहां पर हम शोया बड़ी एड़ कर देंगे और जो की आलू एक लिया था मीडियम साइट के उसको बड़े पीचस में कट करके एड़ कर दिये हैं दो से तीन को चलाते हुए तीन से चार मिनट तक पका लेंगे बस उसके बाद हम यहां पर एड़ कर देएंगे चावल चावल जो की हमने धुल लिया है तो तीन मिनट पहले सबस्क्kannt ऐसका нез Cairo इसलिए ड़ो ड़ुले आप 5-10 मिनट पहले धुला रहेगा चावल घ्ला रहेगा नहीं तो चिपक जाएगा अपश में तो इसी तरह सब सुसको चलालेनें खाला लेने के बाद यहां पे पर तके बाद आघ करने के बाद रोग जब करे備 ऊाइड लें जादा बिलकुल भी ना लें पानी यहां पे इस 수ह इप सब यहां बहुत करने करुड़ यहां पर हम ढखकन लगा करके दो सीठी आने तक पकाएंगे उस्ते ज्यादा हमें बिल्कुल भी नहीं पकाना है नहीं तो हमारे चावल गल जाएंगे और आलू फोट जाएंगे जो की बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा तो यहां पर हमें डिलिस्यस राइ फ्राइ बन